नमस्कार, वेबदुनिया न्यूज में आपका स्वागत है और नजर डालते हैं आज की प्रमुख खबरों पर। एयर चाइना की सलाह, भारतीयों के इलाकों में जाने से बचें। एयर चाइना की उड़ान के दौरान विमान में मिलने वाली पत्रिका में लंदन की यात्रा करने वालों को सलाह दी गई है कि वे उन इलाकों में प्रवेश करते समय सावधानी बरतें जहां भारतीय, पाकिस्तानी अश्वेत लोग रहते हैं। CNBC में कहा कि एयर चाइना की विंग्स ऑफ चाइना में लंदन की यात्रा के संबंध में एक लंबा लेख छपा है। इसमें कहा गया है कि यात्रा के लिए लंदन एक सुरक्षित स्थान है, लेकिन उन इलाकों में प्रवेश करते समय सावधानियां बरतने की आवश्यकता है जहां मुख्य रूप से भारतीय और पाकिस्तानी लोग रहते हैं। परामर्श में कहा गया कि यात्रियों को रात में अकेले बाहर नहीं निकलना चाहिए और महिला यात्रा करते समय हमेशा किसी अन्य व्यक्ति को साथ लेकर ही निकले। छोटा राजन ने कहा कि भारतीय एजेंसियों ने दिया था फर्जी पासपोर्ट। गैंगस्टर छोटा राजन ने विशेष अदालत में दावा किया कि भारतीय एजेंसियों ने उसे मोहन कुमार नाम से पासपोर्ट इसलिए दिया क्योंकि दाऊद इब्राहिम के लोग वर्ष 2003 में बैंकॉक में उसकी हत्या करने की कोशिश कर रहे थे। छोटा राजन ने कहा कि उसने मुंबई विस्फोटों के षड्यंत्रकर्ताओं तथा आतंकवादियों के खिलाफ लड़ाई में सरकार की मदद की थी। राजन ने विशेष न्यायाधीश विनोद कुमार के सामने यह बात कही। वह फर्जी पासपोर्ट मामलों में बतौर आरोपी अपना बयान दर्ज करवा रहा था। उसके और 3 पूर्व पासपोर्ट अधिकारियों के खिलाफ यह मामला दर्ज है। उसने कहा कि जब दाऊद इब्राहिम के लोगों को पता चला कि मैं मुंबई विस्फोट के षड्यंत्रकर्ताओं के सिलसिले में भारतीय एजेंसियों को सूचनाएं उपलब्ध करवा रहा हूं, तो उन्होंने दुबई में मेरा मूल पासपोर्ट छीन लिया। वर्ष 2000 में बैंकॉक में दाऊद के लोगों ने मुझ पर जानलेवा हमले की कोशिश की। यही वजह है कि मुझे मोहन कुमार के नाम से पासपोर्ट दिया गया। राहुल बोले, मोदी जी मस्त, जनता त्रस्त। उत्तर प्रदेश में अपनी यात्रा के दूसरे दिन किसानों के कर्ज को माफ करने की पुरजोर वकालत करते हुए कांग्रेस उपाध्यक्ष राहुल गांधी ने आरोप लगाया कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मस्त है और जनता त्रस्त है। उन्होंने खलीलाबाद के किसानों की एक Khat Sabha को संबोधित करते हुए कहा कि मोदी जी को भारतीयों पर ध्यान देना चाहिए क्योंकि वो उनके प्रधानमंत्री है। राहुल ने मौजूदा व्यवस्था पर भी चुटकी लेते हुए कहा कि हजारों करोड़ रुपए का कर्ज लौटाए बिना फरार उद्योगपति विजय माल्या को डिफॉल्टर और किसानों को खटिया चुराने के लिए चोर कहा जाता है। उन्होंने कहा कि मोदी सरकार को किसानों की हालत देखनी चाहिए जो रो रहे हैं।